नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27 news में और आप देख रहे हैं IPL 27। ईडन गार्डन्स में 14 अप्रैल को कोलकाता नाइट राइडर्स और हैदराबाद सनराइजर्स के बीच खेले गए मैच में वो पूरा मसाला था जिसकी लोगों को उम्मीद थी। इस IPL सीजन के सबसे बड़े स्टार बन चुके रिंकू सिंह अपने बल्ले से मैच पलटते पलटते रह गए। रिंकू ने अपने कप्तान नीतीश राणा संग करिश्मा लगभग कर ही दिया था, पर वह हैरी ब्रुक्स के 100 को ओझल नहीं कर पाए। आखिरी ओवर थे, KKR के रिंकू सिंह क्रीज पर थे। सभी उम्मीद कर रहे थे कि सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ भी रिंकू सिंह मैच को पलट देंगे। पूरी ताकत लगाकर रिंकू कोलकाता के ऐतिहासिक ईडन गार्डन्स में खेले। कई लोगों के दिलों में उम्मीद थी कि अलीगढ़ का लड़का फिर से वो कारनामा कर दिखाएगा जो उसने गुजरात टाइटंस के खिलाफ किया था। रिंकू डटकर खेले, लड़कर खेले। नीतीश राणा के साथ मिलकर उन्होंने सनराइजर्स हैदराबाद के परखच्चे लगभग उड़ा ही दिए थे, पर आखिरी ओवर में सनराइजर्स हैदराबाद के उमराव मलिक ने प्रेशर झेल लिया। नतीजत हैदराबाद ने कोलकाता नाइट राइडर्स को 23 रनों से हरा दिया। KKR के सामने आखिरी ओवर में 32 रन की पहाड़ जैसी चुनौती थी। बहरहाल IPL के मैच नवंबर 19 के सबसे बड़े हीरो रहे और 13 करोड़ रुपए कीमत के हैरी ब्रूक, जो अब तक IPL के 3 मैचों में 29 ही रन बना सके थे, वहीं इंग्लैंड की ओर से खेलने वाले हैरी ब्रूक ने IPL 2023 का पहला शतक ठोक दिया। हैरी ने 55 गेंदों पर 100 रन जड़े, इसमें 12 चौके और 3 छक्के शामिल रहे। इसकी बदौलत इस मैच में हैदराबाद ने IPL 2023 का सबसे बड़ा स्कोर 228/4 खड़ा कर दिया। हैदराबाद की पारी में हैरी ब्रूक की बैटिंग के अलावा दूसरे बड़े हीरो रहे कप्तान एडन मार्करम। उन्होंने 26 गेंदों पर 50 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। इसमें 2 चौके के अलावा 5 रॉकेट छक्के शामिल रहे। एडन ने हैरी के साथ बेहतर रन की पार्टनरशिप की। इसके अलावा अभिषेक शर्मा ने भी 17 गेंदों पर 13 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। वहीं हेनरिक क्लासन ने भी 6 गेंदों पर 16 रन की ताबड़तोड़ पारी खेली। इससे पहले कोलकाता के कप्तान नीतीश राणा ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। कोलकाता की ओर से केवल आंद्रे रसेल सबसे सफल गेंदबाज रहे, जिन्होंने 23 रन देकर 3 विकेट लिए। रसेल के अलावा वरुण चक्रवर्ती को एक सफलता मिली। उन्होंने एडम मार्करम को आउट किया। आंद्रे रसेल अपने ओवर पूरे नहीं कर पाए और चोटिल हो गए। वहीं KKR के सामने दो सौ उनतीस रनों का पहाड़नुमा लक्ष्य था, लेकिन उनकी टीम की शुरुआत बेहद खराब रही। 3.3 ओवर में 20 रनों के अंदर KKR के 3 बल्लेबाज चलते बने। रहमानुल्लाह गुरबाज तो पहले ही ओवर की तीसरी गेंद पर भुवनेश्वर कुमार की गेंद पर उमराव मलिक को कैच दे बैठे। इसके बाद KKR के इंपैक्ट प्लेयर वेंकटेश अय्यर कुछ कमाल नहीं कर सके और जनसेन का शिकार बन गए। और फिर सुनील नारायण को प्रमोट किया गया, पर वह भी पहली ही गेंद पर कप्तान एडेन मार्करम को कैच दे बैठे।
कप्तान नीतीश राणा एक छोर पर टिककर और धुआंधार बल्लेबाजी करने की कोशिश में लगे हुए थे। वहीं नीतीश राणा ने उमराव मलिक के पहले ही ओवर में उनको निशाने पर लिया और 28 रन जड़ दिए। इस दौरान नीतीश नारायण जगदीशन के साथ मिलकर स्कोरबोर्ड बयासी रनों तक ले गए। फिर इसी स्कोर पर जगदीश आउट हो गए। इसके बाद आए आंद्रे रसेल, तीन रन बनाकर मार्कंडे का शिकार हुए। रसेल ने इस IPL में अब तक चार मैचों में दस रन बनाए हैं। सेल जब आउट हुए तब स्कोर छियानवे बटा एक दस ओवर था। इसके बाद क्रीज पर रिंकू सिंह आए। यहाँ KKR को उनसठ गेंदों पर 133 रन चाहिए थे। फिर नीतीश और रिंकू ने बैटिंग के गियर चेंज किए और एक सौ पैंसठ रनों तक स्कोर ले गए। सत्रह ओवर में नीतीश राणा नटराजन की गेंद पर वॉशिंगटन सुंदर को कैच दे बैठे। आखिरी के ओवर्स में रिंकू सिंह ने KKR के लिए फिर से वही मैजिक क्रिएट करने की कोशिश की, लेकिन इस बार वह सफल नहीं हो पाए। आखिरी ओवर में KKR को जीत के लिए 32 रन चाहिए थे, पर वह हैदराबाद के स्कोर से 23 रन पीछे रह गए। रिंकू सिंह अठानवे रन बनाकर नॉट आउट लौटे। वैसे KKR को अपनी पारी के दौरान SRH के फील्डर्स को भी थैंक्स कहना चाहिए, क्योंकि उन्होंने खूब कैच टपकाए। हैदराबाद की ओर से मार्को जॉनसन और मयंक मार्कंडे को दो दो विकेट मिले। वहीं भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन, उमरान मलिक को एक एक सफलता मिली। ऐसे ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए IPL 27।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।